नमस्कार, quick India channel में आपका स्वागत है। Aaj ke is video me ham aapko batane vale hain ki agar aapke mobile में आपका कीबोर्ड इस तरह से छोटा हो गया है, यहाँ पर प्रॉब्लम आ गया है, इस कीबोर्ड को बड़ा करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, कीबोर्ड को बड़ा करने के लिए आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में कहीं पर भी कीबोर्ड को ओपन करना है। तो चलिए हम अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करते हैं और यहाँ पर हम कीबोर्ड को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको कीबोर्ड में ऊपर में आपको यह जो ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इसमें आपको एक फ्लोटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, अब आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो आपका कीबोर्ड है वह बड़ा हो जाएगा। लेकिन अगर आपके फ़ोन में आपके कीबोर्ड पर यह ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो भी आपके कीबोर्ड में एक लाइन दिख रहा है आपको क्या करना है कि उस लाइन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड को इस तरह से आपको क्या करना है कि ऊपर से आपको नीचे की ओर खींचना है। तो चलिए इस तरह से हम खींचते हैं। खींचने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ से कीबोर्ड का साइज बड़ा हो गया है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन का कीबोर्ड का साइज बड़ा कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में आपका कीबोर्ड छोटा हो गया था, वहाँ पे प्रॉब्लम हो गया था, तो उस प्रॉब्लम को इस तरह से ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।